जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं इस वीडियो में सीआरपीएफ रिक्वायरमेंट 2022 के बारे में, जहां पर सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के डिपार्टमेंट से 2022 के लिए सीधी भर्तियों का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है। साथ में आवेदन भी शुरू हो चुके हैं, जिनके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, सीआरपीएफ भर्ती को लेकर काफ़ी सारे लोगों के वीडियोस पे कमेंट आ रहे थे कि सर हमें सीआरपीएफ भर्ती के बारे में बताइए कि आखिर ये भर्ती कब से कब तक में होने जा रही है, कितने पदों पर ये भर्ती होने जा रही है, कौन-कौन से राज्य के कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। तो फाइनली आप सभी को बता दें, सीआरपीएफ के डिपार्टमेंट से लगभग 3000 से भी ज़्यादा पदों पर सीधी भर्तियों का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है। साथ में आवेदन भी शुरू हो चुके हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के अंदर एक अच्छी सी पोस्ट पर सिलेक्शन पाना चाहते हैं, आवेदन करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि इस भर्ती के लिए क्या एज लिमिट रहेगी, क्या योग्यता रहेगी, साथ में यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपका सिलेक्शन कैसे होगा, सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। सो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। लेकिन उसके पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करके दोस्तों में शेयर करना मत भूलेगा। साथ ही साथ आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप लोग किस राज्य से हैं, साथ में आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, साथ में आपकी एज लिमिट क्या है, ताकि हम आपके राज्य, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, साथ में एज लिमिट के हिसाब से सरकारी नौकरियों की जानकारी आपको सबसे पहले दे पाएँ, कोई भी अपडेट आपसे मिस न हो पाए। फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं आपके इस भर्ती के लिए फिजिकल टेस्ट डिटेल के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले मेल कैंडिडेट के लिए आपकी हाइट मांगी है 170 सेंटीमीटर। वहीं बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए चेस्ट के बारे में, तो यहाँ पर आपका चेस्ट मांगा गया है 80 से 85 सेंटीमीटर। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके यहाँ पर हाइट के बारे में सीएमएस एवं एसटी के लिए, तो यहाँ पर आपकी हाइट मांगी है एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर। साथ में आपका चेस्ट मांगा गया है 77 से 82 सेंटीमीटर। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए रनिंग के बारे में, तो यहाँ पर आपको 100 मीटर की रेस 16 सेकंड में पूरी करनी है। साथ में आपको 1600 मीटर की रेस है 6.5 मिनट में पूरी करनी होगी। साथ में यहाँ पर आपको लॉन्ग जंप देना है 3.65 मीटर का, जिसमें आपको 3 चांस मिलने वाले हैं। साथ में आपको हाई जंप देना है एक दशमलव दो मीटर का, जिसमें आपको तीन चांस मिलने वाले हैं। साथ में यहाँ पर आपको शॉर्ट पुट देना है सोलह एल बी एस, जिसमें आपको 4.5 मीटर का तीन चांस मिलने वाला है। साथ में बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए फीमेल कैंडिडेट के बारे में, तो यहाँ पर सबसे पहले जनरल ओबीसी एससी के लिए हाइट मांगी गई है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, वहीं एसटी कैटेगरी के लिए हाइट मांगी गई है एक सौ चौवन सेंटीमीटर। बात करें यहाँ पर रनिंग के बारे में, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको 100 मीटर की दौड़ 18 सेकंड में पूरी करनी है। साथ में आपको 800 मीटर की दौड़ 4 मिनट में पूरी करनी है। साथ में यहाँ पर आपको लॉन्ग लॉन्ग जंप देना है 2.7 मीटर का, जिसमें आपको तीन चांस मिलने वाले हैं। साथ में आपको हाई जंप देना है 0.9 मीटर का, जिसमें आपको तीन चांस मिलने वाले हैं। बात करें इस वैकेंसी के बारे में, तो यहाँ पर आप सभी को बता दें ये वैकेंसी एसएससी सीपीओ के डिपार्टमेंट से होने जा रही है, जहाँ पर आपको सीआरपीएफ की पोस्ट भी देखने के लिए मिल जाएगी। जहां पर बात करें पोस्ट नेम के बारे में, तो यहां पर सब इंस्पेक्टर के लगभग इकतीस सौ बाईस पदों पर सीधी भर्ती होने जा रही है, जिसके लिए अप्लाई मोड रहेगा ऑनलाइन का। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए who can apply, तो यहाँ पर इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। साथ में इस भर्ती के लिए मेल एवं फीमेल यानी कि महिला एवं पुरुष दोनों आवेदन कर पाएंगे। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके एप्लीकेशन फीस के बारे में, तो यहाँ पर जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये, बाकी की सभी कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फीस बिल्कुल निःशुल्क रहने वाली है। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पर अगर आपकी उम्र सीमा 20 से 25 वर्ष के बीच होगी तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। वहीं एज में छूट की बात करें तो एज पर गवर्नमेंट रूल यहाँ पर एस सी के लिए 5 वर्ष की तथा ओबीसी के लिए 3 वर्ष की आपको एज में छूट भी मिलने वाली है। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके यहाँ पर सिलेक्शन के बारे में, तो यहाँ पर आपका selection qualification exam, physical and standard test, साथ में फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट एवं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एवं मेडिकल एग्जाम के आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी कि शैक्षणिक योग्यता के बारे में, तो यहाँ पर अगर आप लोग केवल और केवल ग्रेजुएट या फिर बैचलर डिग्री पास हैं तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। बात करें यहाँ पर अगर आप लोग इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहेंगे तो यहाँ पर आपके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अनिवार्य रहेंगे, तो यहाँ पर आपका Aadhaar card, PAN card, voter ID, साथ में एजुकेशन सर्टिफिकेट, साथ में पासपोर्ट साइज का फोटो सिग्नेचर, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, साथ में कास्ट सर्टिफिकेट, ये सारे डॉक्यूमेंट अनिवार्य रहने वाले हैं। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए पे स्केल के बारे में, तो यहाँ पर आपको सैलरी मिलने वाली है लगभग सत्ताईस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ की। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, तो यहाँ पर सभी राज्यों के कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। आप चाहे भारत के किसी भी राज्य में रहते होंगे आवेदन कर पाएंगे। बात करें यहाँ पर इस भर्ती के लिए आपके इम्पोर्टेंट डेट के बारे में, तो यहाँ पर स्टार्टिंग डेट है अप्लाई करने की 10 अगस्त 2022, वहीं लास्ट डेट है अप्लाई करने की 30 अगस्त 2022। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोग इस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहेंगे तो आपको 30 अगस्त 2022 के पहले इसका आवेदन करना होगा। सो फ्रेंड्स है काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। इस वैकेंसी से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर देने वाला हूं, जहां से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वह वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम की होगी। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर करेगा। साथ ही साथ अगर आप लोग हैं इसी तरह की वैकेंसी से संबंधित पल पल की अपडेट पाना चाहते हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।